नमस्कार दोस्तों, MPPSC Mains के लिए जो हम पॉलिटी के लिए वीडियो आपको बना के दे रहे हैं उसी को आज आगे बढ़ाते हैं। आज एक क्वेश्चन है जो बहुत बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, न सिर्फ MPPSC में बल्कि दूसरे स्टेट PSC के जो एग्जाम रहते हैं उनमें भी इसके बारे में बात की गई है। सिंपल क्वेश्चन है कि भारत में प्रधानमंत्री का पद, उसकी शक्तियों का वर्णन कीजिए। इसमें और वो जोड़ सकते हैं कि प्रधानमंत्री के पद की या प्रधानमंत्री की भूमिका समझाइए। अब ये क्वेश्चन कैसे लिखा जाएगा जिससे आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर मिले, 15 मार्क्स में आज की डेट में ये पूछा जा सकता है। पेपर टू इसके पार्ट ए में भारतीय संविधान इंडियन पॉलिटी दिया गया है। तो सबसे पहले हम काम क्या करते हैं, सबसे पहले हमारा यही काम रहता है कि उस क्वेश्चन को लिखने से पहले एक उसकी भूमिका या उसका एक इंट्रोडक्शन बना लिया जाए। तो यहां पर इंट्रोडक्शन बनाया कि भारतीय संविधान द्वारा संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जिसमें राष्ट्रपति को औपचारिक प्रधान और प्रधानमंत्री को वास्तविक प्रधान बनाया गया है। ब्रिटिश प्रणाली के समरूप ही भारत में भी प्रधानमंत्री अत्यधिक महत्वपूर्ण है। यानी पॉलिटी के वही मिले जुले इंट्रोडक्शन रहते हैं। हम यहाँ राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को लेकर के कौन इसमें वास्तविक हेड है, कौन कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, हम लिखने जा रहे हैं प्रधानमंत्री, तो पूरा फोकस किस पे करेंगे, प्रधानमंत्री पर करेंगे। और फिर उसके साथ बता देते हैं कि इसके लिए कौन से संवैधानिक उपबंध हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है। तो भारतीय संविधान के भाग पांच आर्टिकल 74, 75 में मंत्री परिषद के प्रमुख के रूप में प्रधानमंत्री का वर्णन किया गया है। 74 में, 74 में लिखा हुआ है ना कि राष्ट्रपति को सलाह और सहायता देने के लिए एक मंत्री परिषद या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होगा। तो वहीं इसके बारे में बातें आती हैं, वो हम यहाँ लिख देंगे। अब प्रधानमंत्री बनने के लिए योग्यता आप चाहें तो ये लिख सकते हैं, प्रधानमंत्री न चाहें ये तो नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन एक दो लाइन में इसमें लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। भारत में प्रधानमंत्री बनने के लिए संसद का सदस्य होना चाहिए और साथ ही साथ भारत का नागरिक होना चाहिए। इसके साथ साथ मिनिमम एज 25 वर्ष, क्योंकि संसद का सदस्य लोकसभा की मिनिमम एज 25 है, उस राज्यसभा की 30 है, इसलिए 25 वर्ष की न्यूनतम आयु हो और संसद के द्वारा निर्धारित अन्य योग्यताएं होना चाहिए, वो व्यक्ति क्या बन सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है। कैसे इसको कौन अपॉइंट करता है, इलेक्टेड नहीं होता है, ये नियुक्त होता है। भारत में प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में जिस भी दल को, जिस भी दलों के गठबंधन को बहुमत मिलेगा, वो जिसे अपना नेता चुनेंगे और उसे राष्ट्रपति क्या बना देता है, प्रधानमंत्री नियुक्त कर देता है। ड्यूरेशन कितना रहेगा, तो प्रधानमंत्री जनरली पांच वर्ष के लिए नियुक्त होता है। जनरली का मतलब है कि पांच साल से पहले भी लोकसभा डिसॉल्व हो जाएगी तो फिर प्राइम मिनिस्टर भी चला जाएगा। तो सामान्यतः उसका कार्यकाल पांच वर्ष रहता है। साथ ही लोकसभा में जब तक उसे बहुमत प्राप्त हो तब तक वह अपने पद पर रहता है। उससे पूर्व कभी भी वो त्यागपत्र दे सकता है, कभी भी भारत का प्रधानमंत्री जब चाहे तब इस्तीफा दे सकता है। इसके बाद अब उसकी शक्तियां और कार्य, यानी मेन क्वेश्चन हमारा यहां से आया। आप बहुत सारी चीजें लिखें तो ठीक है, नहीं भी लिखना चाहते हैं, मगर जो क्वेश्चन पूछा था कि भारत में प्रधानमंत्री की कार्य शक्तियां, ये सारी बातें बताइए, तो यहां से ये स्टार्ट करते हैं। शक्तियां और कार्य, भारत में प्रधानमंत्री के शक्तियों और कार्य को निम्न प्रकार से क्लासिफाइड कर सकते हैं। आप फ्लो चार्ट बना करके ये कार्यों को दिखा सकते थे। जैसे पहला है मंत्रिपरिषद के संबंध में, दूसरा आता है राष्ट्रपति के संबंध में, तीसरा आता है संसद के संबंध में और अन्य कार्य। अब पहली हेडिंग हम ले लेंगे कि प्रधानमंत्री का मंत्रिपरिषद या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के संबंध में क्या कार्य रहते हैं। इनको आप पॉइंट वाइज बना के लिखें, बेस्ट रहता है, क्योंकि प्रधानमंत्री के कार्यों को अगर आप पढ़ते हैं तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में ये बहुत पहले आता था, लोक प्रशासन में ये टॉपिक था। लोक प्रशासन में इधर ध्यान दीजिए प्लीज आप, ये जो क्वेश्चन है पॉइंट में लिखें आप, क्योंकि पॉइंट में आप ये लोक प्रशासन में बहुत बार पूछा गया जब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शन रहता था स्टेट में, और UPSC में भी आज इसको हम कहाँ से तैयार करते हैं, तो अवस्थी एंड अवस्थी की लोक प्रशासन की जो बुक है वहां से ये मैटर बहुत अच्छा मिलता है। लक्ष्मीकांत की किताब से इतना अच्छा आपको मैटर नहीं मिलेगा। तो पॉइंट में लिखें। क्या पहली हेडिंग हमारी रहेगी कि प्रधानमंत्री के मंत्रिपरिषद के संबंध में। यहां तो आपको एक एरो खींच दिया, ऐसा आप एग्जाम में अपनी कॉपी में मत करना, एक सेंटर हेडिंग डालना, उसके बाद ये पॉइंट लिखना। नंबर एक आया, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को नियुक्त करता है। उसके बाद प्रधानमंत्री मंत्रियों के विभागों का बंटवारा करता है, यानी प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट किया प्रेसिडेंट ने, लेकिन दूसरे मंत्री कौन बनेंगे ये प्रधानमंत्री उन नामों को फाइनल करता है, उनको कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा ये भी प्राइम मिनिस्टर ही डिसाइड करता है। अगर किसी मिनिस्टर के साथ मतभेद हो जाते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है, तो फिर उस मंत्री को रिजाइन ही करना पड़ेगा। अगर रिजाइन कर देता है, नहीं करेगा तो प्राइम मिनिस्टर उसे उसके पद से हटा सकता है। तो मतभेद होने की स्थिति में या किसी भी मंत्री को हटा सकता है। महत्वपूर्ण बैठकों में मंत्रिपरिषद की अध्यक्षता करता है। कैबिनेट की जब मीटिंग होती है तो चेयरमैन से प्रधानमंत्री ही करता है। सभी मंत्रियों का मार्गदर्शक, यानी जब किसी को अपने विभाग, अपने मिनिस्ट्री के रिगार्डिंग कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं तो फिर वहां पर कौन मार्गदर्शक का काम करेगा? प्राइम मिनिस्टर ही उन्हें बताएगा कि हमारी सरकार की जो पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग काम किया जाए। प्रधानमंत्री ही मंत्रिपरिषद की धुरी होता है। धुरी यानी एक्सिस, जिसके चारों ओर कोई चीज घूमती है, तो पूरा का पूरा जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसके चारों ओर चक्कर लगाता है। फिर दूसरी हेडिंग आप डाल लेंगे सेंटर में प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के संबंध में। तो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच में एक पुल, एक ब्रिज, एक सेतु के रूप में काम करता है। कैसे काम करता है कि डिसीजंस अलग-अलग मिनिस्ट्री ले रही है और प्रेसिडेंट को इन्फॉर्म करना होता है, क्योंकि भारत में सारे काम किसके नाम से चलते हैं? राष्ट्रपति के नाम से चलते हैं। तो ये इनके बीच में एक ब्रिज के रूप में काम करता है।
अगला पॉइंट, वह सरकार की समस्त प्रशासनिक कार्यवाहियों की जानकारी राष्ट्रपति को प्रदान करेगा। प्रेसिडेंट जानकारी मांग सकता है और समय-समय पर प्रधानमंत्री की यह ड्यूटी भी है कि वो प्रेसिडेंट को बताए कि क्या प्रशासन या सरकार के द्वारा कार्य किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर किसी विषय विशेष पर मंत्रिपरिषद के विचार विमर्श के लिए बुलाता है। ये ऐसी कंडीशन है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के किसी मिनिस्टर ने कोई डिसीजन ले लिया है, पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने अभी डिसाइड नहीं किया है, तो राष्ट्रपति भी उनको मैसेज कर सकता है, तो उन्हें उस पर डिसीजन लेना पड़ता है। वास्तव में प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति अपनी कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग करता है। काम राष्ट्रपति ही करेगा, लेकिन एडवाइस किसकी रहेगी, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और उसके मुखिया के रूप में प्रधानमंत्री का पद सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके बाद हम अगली हेडिंग डाल लेंगे, प्रधानमंत्री का संसद के संबंध में क्या अधिकार है। तो प्रधानमंत्री सदन का नेता होता है, leader of house prime minister होता है। वह संसद सत्र बुलाने, सत्र अवसान के संबंध में राष्ट्रपति को सिफारिश करता है। जनरली हम क्या समझते हैं कि पार्लियामेंट के जो सेशन रहते हैं, तो इन दो सेशन के बीच में कभी भी सिक्स मंथ से ज्यादा गैप नहीं होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा कितने ही हो सकते हैं। तो ये सेशन जैसे बजट सेशन हुआ, मानसून सेशन हुआ या विंटर सेशन हुआ, तो ये सब डिसाइड कौन करता है, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर ही डिसाइड करता है और राष्ट्रपति के माध्यम से उसको कॉल कराता है। फिर उसका सत्र अवसान करना यानी सेशन मीटिंग समाप्त करना, ये भी सरकार ही डिसाइड करती है, तो प्रधानमंत्री ही इसके रूप में जिम्मेदार रहेगा। अगला है कि राष्ट्रपति को ये सिफारिश कर सकता है कि लोकसभा डिसॉल्व कर दी जाए। अगर प्राइम मिनिस्टर यानी जो, जो प्राइम मिनिस्टर है उसे बहुमत प्राप्त है और वो प्रेसिडेंट को बोल देता है कि ये लोकसभा डिसॉल्व कर दो, भंग कर दो, तो राष्ट्रपति को उसकी सलाह माननी पड़ती है। लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर ने बहुमत खो दिया है, तब अगर वो बोलता है कि लोकसभा डिसॉल्व कर दो, तो राष्ट्रपति उसकी सलाह नहीं मानेगा। ठीक, तो लोकसभा भंग करने की सिफारिश कर सकता है। सदन पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। सदन मतलब हाउस, पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट में सरकार क्या करने जा रही है, उसका एजेंडा क्या है, तो यही प्राइम मिनिस्टर करता है। शासकीय विधेयकों को तैयार करवाता है। जो गवर्नमेंट बिल रहते हैं, गवर्नमेंट बिल क्या रहते हैं, किसी मिनिस्टर के द्वारा जो भी बिल संसद में रखा जाएगा वो सारे के सारे बिल सरकारी बिल या गवर्नमेंट शासकीय बिल कहलाते हैं। तो उनका ड्राफ्ट उनमें क्या है ये सब प्राइम मिनिस्टर ही तैयार करवाता है। लोकसभा में सदस्यों के गंभीर प्रश्नों के उत्तर देता है। पार्लियामेंट, लोकसभा हो राज्यसभा हो, उसमें अलग-अलग लोग क्वेश्चन करते हैं, तो बहुत जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे विशेष महत्व के, तो उन पर रिप्लाई करता है प्राइम मिनिस्टर स्वयं। इसके बाद हमारी चौथी हेडिंग आ जाएगी अन्य शक्तियां। तो अन्य शक्तियों को भी हम पॉइंट में लिख सकते हैं। प्रधानमंत्री, नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, इंटर स्टेट काउंसिल का अध्यक्ष होता है। एक कई सारी एजेंसी का यही चेयरमैन होता है। विदेश नीति के निर्धारण में इसकी विशेष भूमिका रहती है। आप आज के सिनेरियो में देख सकते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी अलग-अलग देशों की यात्राएं करते हैं, तो हमारी डिप्लोमेसी को बढ़ाने का ये काम करते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर की ही ये ड्यूटी रहती है। केंद्र सरकार का प्रमुख वक्ता, वक्ता मतलब कि यूनियन गवर्नमेंट की ओर से मेन व्यक्ति कौन है तो यही होता है। आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर संकट का प्रमुख विमोचक होता है। जब इमरजेंसी की सिचुएशन आती है तो लोग बड़ी उम्मीद से किसकी ओर देखते हैं, लोग ही नहीं सारे प्रशासन, सारा मिनिस्ट्री प्राइम मिनिस्टर की ओर देखते हैं। और विमोचक का मतलब उस संकट से निकालने वाला, उस इमरजेंसी की सिचुएशन से बाहर लाने वाला, तो प्राइम मिनिस्टर की ये भूमिका रहती है। राष्ट्र के नेता के रूप में प्रधानमंत्री विभिन्न राज्यों के भिन्न भिन्न वर्ग के लोगों से मिलकर उनकी समस्याओं की जानकारी प्राप्त करता है। प्राइम मिनिस्टर वास्तविक हेड है सरकार का। देश के प्रमुख के रूप में हमारा देश सर्वधर्म समभाव, सभी धर्मों के सभी संस्कृतियों के लोग रहते हैं, सबकी अपनी अपनी डिमांड रहती है। तो ये अलग-अलग जगह जाकर आप देखते हैं, वन टू वन बात नहीं करेगा, लेकिन ग्रुप के रूप में, लोगों के समूह के रूप में उनकी समस्याओं को सुलझाने का ये काम करता है। वह सत्ताधारी दल का भी नेता होता है, जो भी रूलिंग पार्टी है तो उसका तो लीडर रहेगा ही। इसके अलावा वह सैन्य सेवाओं का राजनीतिक प्रमुख रहता है। हमारे जितनी भी मिलिट्री है उसका हम क्या कहते हैं कि प्रेसिडेंट उनका सुप्रीम कमांडर है, लेकिन प्रेसिडेंट तो सारा वही करेगा जो प्राइम मिनिस्टर बोलेगा, तो प्राइम मिनिस्टर भी इनडायरेक्टली क्या हो जाता है, उसका पॉलिटिकल हेड हो जाता है। ये जो क्वेश्चन था प्राइम मिनिस्टर के जो शक्तियां और कार्य वो आपने बता दिए, ये शक्तियां थी। और शुरुआत की जो चीजें आपने लिखी थी इसमें कि प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए योग्यता क्या है, ये आप जोड़ सकते हैं। अगर उसने पूछा कि प्रधानमंत्री बनने की योग्यता और उसकी शक्तियां बताएं, तो उसने सिर्फ इतना पूछा है कि प्राइम मिनिस्टर के फंक्शंस और कार्य समझा दो, तो हम सिर्फ उतना ही बताएंगे, फिर हम इसमें अपना टाइम वेस्टेज नहीं करेंगे। यही क्वेश्चन अगर 100 वर्ड में आता है तो हम इतना नहीं लिख सकते, 100 वर्ड में आएगा भी 100 शब्दों में, तो किसी एक कार्य के बारे में पूछ सकते हैं कि मंत्रिपरिषद के संबंध या मंत्रिपरिषद के प्रमुख के रूप में प्रधानमंत्री को बता दीजिए। अब ये क्वेश्चन टफ कैसे बनेगा, जब पूछा जाएगा रोल ऑफ प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री की भूमिका बता दीजिए। तो प्राइम मिनिस्टर की भूमिका बताने का मतलब अब इसको कैसे लिखेंगे, रोल ऑफ प्राइम मिनिस्टर ऐसे समझो कि मान के चलो ये मेरे सामने जो स्क्रीन लगी हुई है, प्रोजेक्टर स्क्रीन लगी है, इसको हटा दें, तब मुझसे पूछा जाए कि इस प्रोजेक्टर का, इस स्क्रीन का क्या रोल था क्लास के लेक्चर में, तो अब समझ में आता है। तो उसके होने या ना होने पर क्या वही बातें हमें अब प्राइम मिनिस्टर के रूप में लिखनी पड़ेगी कि प्रधानमंत्री की भूमिका क्या है। इसको आप इस क्वेश्चन से कनेक्ट करके अलग से तैयार करके कैसे भी इसको मेमोराइज कर सकते हैं। हम स्टार्ट करते हैं प्रमुख राजनीतिक वैज्ञानिकों द्वारा, राजनीतिक वैज्ञानिक या राजनीतिज्ञों विशेषज्ञों के द्वारा, पॉलिटिकल साइंस के जो थिंकर्स रहते हैं उनके द्वारा प्रधानमंत्री की भूमिका को निम्न प्रकार से उल्लेखित किया गया है। इसमें मेरा किसी का कोई शब्द नहीं, यहाँ पर ये जो थिंकर हैं बहुत बड़े थिंकर अलग-अलग देशों के, उन्होंने जो वो उन सारे देशों को, स्पेशली तो ब्रिटेन से निकला हुआ है प्राइम मिनिस्टर पद वहीं पावरफुल रहता है, हमने भी उसी व्यवस्था को अपनाया, तो उनके वर्डों का उपयोग किया जाएगा। आप इनमें से 3-4 लोगों का ये कोटेशन याद कर लेंगे, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। जैसे सबसे पहले लॉर्ड मार्ले, इन्होंने कहा प्रधानमंत्री समानों में प्रथम और मंत्रिमंडल की गुंबद की आधारशिला है। समान यानी एक सिमिलर रैंक में ये क्या है, फर्स्ट है। और मंत्रिमंडल को क्या माना, एक डोम, एक बिल्डिंग, गुंबद। तो उस गुंबद कैसे बनता है, तो उसकी बेस फाउंडेशन के रूप में आता है। तो ये इसकी बहुत बड़ी भूमिका रहती है। आगे हर्बर्ट मॉरिसन कहते हैं कि प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया तथा सर्वसाधारण के रूप में सर्वोपरि होता है। यानी उसकी भूमिका क्या है, ये सरकार के प्रमुख के रूप में और जन सामान्य के रूप में अगर हम बात करें तो ये सर्वोपरि रहता है, सबसे हायर पोस्ट पर रहता है यही। इसके बाद जेनिंग्स नामक थिंकर कहते हैं कि प्रधानमंत्री उस सूर्य के समान है जिसके चारों ओर ग्रह परिक्रमा करते हैं। यानी इन्होंने प्राइम मिनिस्टर के कंपेयर कैसे कर दिया, जो जियोग्राफिकल एक घटना रहती है कि सूर्य को केंद्र बनाकर सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं, वैसे ही शासन व्यवस्था में चाहे कोई भी मिनिस्ट्री हो, कोई भी डिपार्टमेंट हो, वो क्या करेगा, प्राइम मिनिस्टर को हेड बनाकर, यानी प्राइम मिनिस्टर ही मैंने, प्राइम मिनिस्टर की आइडियोलॉजी क्या है उसके हिसाब से सारे मिनिस्टर काम करते हैं। तो जेनिंग्स ने इस ढंग से भूमिका को समझाया। इसके अलावा एक और आते हैं लॉस्की। लॉस्की ने कहा प्रधानमंत्री उस धुरी के समान है जिसके चारों ओर सरकारी तंत्र घूमता है। ये भी बहुत कम शब्दों में इसको स्पष्ट करते हैं कि ये कैसे घूमता है। तो धुरी का मतलब हुआ एक्सिस, एक्सिस जिसके चारों ओर ये चक्कर लगाते हैं। इसके अलावा और आप लिखना चाहें तो रैमजे म्योर, इनका भी नाम आता है कि प्रधानमंत्री राज्य रूपी जहाज का चालक होता है। राज्य का मतलब क्या होता है, पूरी स्टेट मशीनरी, पूरी गवर्नमेंट मशीनरी, उसको चलाने के लिए कैप्टन के रूप में कौन काम करता है, प्राइम मिनिस्टर ही काम करता है। ठीक, तो ये सारी चीजें हमने किसके रूप में किसकी भूमिका बता दी। अगर आप ये पांच सात नाम लिख देते हो, इनके स्टेटमेंट लिख देते हो, फिर आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन समस्या आएगी कि हम किसका स्टेटमेंट, कंफ्यूजन होगा कि हर्बर्ट मॉरिसन ने बोला था वो तो हम जेनिक्स के साथ लिख देंगे, लॉस्की ने जो कहा था वो मॉर्ले के साथ लिख देंगे। तो पहले तो इनको रटना पड़ेगा, फिर एक दो बार आपको लिख के देखना पड़ेगा, तब तो याद हो पाएगा। अदरवाइज इसमें फिर आप अपनी तरफ से अपने शब्दों का प्रयोग करके भी इसे बता सकते हैं, मगर वहां जो मार्किंग होगी उतनी अच्छी नहीं होगी। उसके बाद फिर आ जाता है कंक्लूजन। तो उपरोक्त वर्णन से स्पष्ट है कि संसदीय शासन प्रणाली में प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद ही वास्तविक शासनाध्यक्ष होती है, जिसके अधिकार और शक्तियां वास्तव में जन सामान्य के अधिकार ही होते हैं। और ऐसे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होगा, लाइन खींच के, आधी लाइन खींच के कंप्लीट कर देंगे। हमेशा जब 15 नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो, चाहे आपका पेज बचा हुआ है, लाइन खींच के अगले पेज से हम अपना आंसर स्टार्ट करेंगे। तो ये आज का हमारा क्वेश्चन था। हम कल आपको फिर एक नए क्वेश्चन के साथ बताएंगे। तो आपके कोई क्वेश्चन हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं, और ऐसे वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिले तो इसके लिए बेस्ट मेथड रहता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी। तो थैंक यू सो मच.